मेरे प्यारे देशवासियो, भारत ही नहीं, आज पूरी दुनिया के लिए ये गर्व का विषय है कि आज जब हम गांधी 150 मना रहे हैं, तो इसके साथ ही 130 करोड़ देशवासियों ने सिंगल-यूज़ प्लास्टिक से मुक्त होने का संकल्प लिया है। पर्यावरण संरक्षण की दिशा में भारत ने पूरे विश्व में जिस प्रकार की लीड ली है, उसे देखकर आज सभी देशों की नजरें भारत की ओर टिकी हैं। मुझे पूरा विश्वास है आप सब 2 अक्टूबर को सिंगल-यूज़ प्लास्टिक से मुक्ति के लिए होने वाले अभियान का हिस्सा बनने वाले ही होंगे। जगहजगह लोग अपनेअपने तरीके से इस अभियान में अपना योगदान दे रहे हैं। लेकिन हमारे ही देश के एक नौजवान ने एक बड़ा ही अनोखा अभियान चलाया है। उनके इस काम पर मेरा ध्यान गया तो मैंने उनसे फोन पर बात करके उनके इस नए प्रयोग को जानने समझने की कोशिश की। हो सकता है उनकी ये बातें देश के और लोगों को भी काम आए। श्रीमान रिपुदमन बेलवी जी एक अनोखा प्रयास कर रहे हैं। वे प्लॉगिंग करते हैं। जब पहली बार मैंने प्लॉगिंग शब्द सुना तो मेरे लिए भी नया था। विदेशों में तो शायद ये शब्द कुछ मात्रा में उपयोग हुआ है, लेकिन भारत में रिपुदमन बेलवी जी ने इसको बहुत ही प्रचारित किया है।